नमस्कार में आप्रिया आपका स्वागत है बिहारी न्यूज में चले जानते हैं देश विदेश की 11 प्रमुख खबरों को राहूल गांधी ने केंदर सरकार को आर्थिक पैकेज पर पुनर्विचार करने का दिया सुझाव कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी ने केंदर सरकार के आर्थिक पैकेज को लेकर सरकार को कुछ जरूरी सुझाव दिये हैं जिसके तहत उन्होंने कहा है कि गरीबों की जेट में सीधा पैसा जाना चाहिए लोगों को कर्ज नहीं क्या आश्की जरूरत है उन्होंने आगे कहा कि सरकार को लोगों की मदद करनी चाहिए और अगर लोगों को काम मिलेगा तो देश की रेटिंग अपने आप ठीक हो जाएगी देश को बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है और मज़दूरों का अभी का दोर सबसे नाजुक साबित होगा सरकार को यह लगता है कि अगर हमारा राज कोशिय घाटा बढ़ जाएगा तो विदेश की जो एजिंसी है वो हमारी रेटिंग कम कर देगी लेकिन मैं सरकार को बता दू कि हिंदूस्तान की जो रेटिंग है वह हिंदूस्तान के लोगों से है इसे लिए सरकार को विदेशियों के बारे में कम सोच कर अपने देशवासियों के बारे में ज्यादा सोचना चाहिए अमेरिका भारत को देगा वेंटी लेटर जहां एक तरफ अमेरिका को भारत ने बीते दिन HCQ की खेब भेजी थी वहीं अब अमेरिका ने भारत को वेंटी लेटर देने का बादा किया है अमेरिकी राश्टपती डॉनल्ड टॉम्प ने शरीवार को इसके लिए ट्वीट किया है कि भारत को अमेरिका की तरफ से COVID-19 की इस परीक्षा में पास करने के लिए मदद के तोर पर वेंटीलेटर दान किया जा रहा है मुझे यह घोशना करते वें गर्ब हो रहा है कि सहयोत राज अमेरिका भारत में हमारे दोस्तों को वेंटीलेटर दान करेगा हम COVID-19 के दौरान भारत और प्रधानमती नरेंदर मोधी के साथ खड़े हैं हम इसके इलाज को खोजने पर भी सहयोग कर रहे हैं जिसकी घोशना केंद्रिय वित्मंत्री निर्मला सीता रमन ने करते वें यह बताया कि भारत में हर्बल खेती को बढ़ावा देने के लिए 4000 करोर रूपे के पैकच की घोशना की गई है जिससे कि किसानों की आय लगभग 5000 करोर रूपे तक बढ़ जाएगी लगभग 10 लाग हेक्टेएर में हर्बल प्रोडक्ट के सरकार के इस प्लाइन से किसानों की आय में काफी ज्यादा इजाफ़ा होगा इसके साथ ही वित्तमंत्री निर्मला सीतारमन ने यह भी बताया कि गंगा की किनारे 800 हेक्टेर भूबी पर हर्बर प्रॉडक्ट के लिए कॉरिड़र भी बनाये जाएगा गंगा को किनारे पर ओशुधिये पौधे का गल यारभी बनाये जाएगा आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे बीते दिन वितमंत्रि निर्मला सीता रमने क्रिशी और उससे जुड़े सेक्टर के लिए कुल मिलाकर 11 एलान किये थे इसमें आठ एलान क्रिशी के बुनियादी रहाजी को मजबूत करने शमता को बहतर लोजिस्टिक के निर्मान से संबंधित जबकी तीन एलान प्रशासनिक सुधारों से जुड़े हुए थे COVID-19 के मरीजों में बढ़ोतरी होने के बावजूद भी भारत को है राहत देश में लगातार COVID-19 के मामले में इजाफा हो रहा है पर आक्रे बताते हैं कि इसका फैलाव रोकने में सफलता भी मिल रही है भारते जेकित्सा अनुसंधान परिश्यत के ताजा आंगडों के अनुसार अब तक 20 लाग टेस्ट हो चुके हैं लेकिन इन में से 4 फीसी दी मामले में COVID-19 पॉजिटिफ पाए गया है भारत में जनवरी के अंतिम हफते में जान चुरू हुए थी और अब 80 से 90 लाग टेस्ट हर दिन हो रहे हैं 2 माई को 10 लाग टेस्ट पूरे हुए थे मही 15 माई को संख्या 2 लाग पार कर गई थी वही COVID-19 के संक्रमन के आकलन के लिए रिप्रोडक्शन रेट का भी आधार बनाये गया है यह भी एक दिश्रमलब दोनों के करीब पर है मोटे तौर पर इसका मतलब यह है कि एक संक्रमित व्यक्ति से एक दिश्रमलब दोनों लोग को ही संक्रमन फैल रहा है वैश्विक माप दंडो के अनुसार यदि एक फीस्ति से नीचे COVID-19 का संक्रमन आ जाता है तो यह माना जाता है कि COVID-19 का बहतर प्रवंधन किया जा रहा है और रहातकारे में ततपरदा से जुटी भी है जानगवाने वाले लोगों की परिजनง की प्रती अपनी संवेतना व्यक्त करता हूँ साथी बचे वे लोगों की जल्द से जल्द स्वस्त होने की कामना करता हुँ आपकी जानकारी के लिए आपको पता दे उतर प्रदेश के और यया जिले में सुबह ट्रक और BCM मेटाडोर की भिड़ंत हो गई थी जिसमें 24 प्रवासी मज़़ूरों की जान चली गई है जबकि 35 मज़़ूर अस्पताल में भरती किये गया है इन में से 14 के सिति गंभीर है खबरों की माने तो इन दोनों बाहनों में ज्यादा तर मज़़ूर पश्यमंगाल और जारखन के थे का फैसला कर सकती है एक मीडिया रिपोर्ट के माने तो कंपणी के संस्थापक ने बीते दिन यह बात कई है क्योंकि कोबिड-19 की वज़े से राष्ट्र व्यापी बंद के कारण बिज्दस में काफी ज्यादा नुकसान हुआ है और इसी को ध्यान में रखते वे प्रधानमती नरेंदर मोधी द्वारा किये गया एलान के बात बीते दिनों से सभी छेतरों को रहादेने की कोशूच कर रही हैससे किसान ही से भंद रन का काम कर सकेगे चोटे आकार के food enterprises के लिए 10,000 करोड रोपे fund की विवस्ता जिसमें organic product, helper product, nutrition product के लिए 20 लाग चोटे आकार के food enterprises का इसका फाइदा होगा मतस्य संपदा योजना के रहत 55 लाग लोगों को रोजगार देने का एलान भी जारी किया गया है भारत में चीन से ज्यादा हुए संक्रमितों की संख्या COVID-19 भले चीन के वुहान शहर से निकला हो लेकिन COVID-19 के रोक्ता में चीन में बखुबी अपनी भूमेकाने भाई है वहीं चीन के लावा बाकि सभी देशों में COVID-19 से ज्यादा परिशानी जेली है भारत में भी बिलकुल ऐसा ही हुआ है भारत में प्रभावितों की संख्या ने चीन को भी पीची छोड़ दिया है स्वास्तामंत्राले द्वारा जारी के गे आंकडों के अनुसार भारत में संक्रमितों की संख्या 85,000 को पार कर चुकी है अब तक 2600 से ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है जबकि 30,000 लोग ठीक होकर घर वापस भी लोड़ चुके है मही प्रभावित राज्यों की बात करें तो भारत में सबसे ज्यादा पुरा हाल महाराष्ट गुजराद, बंगाल, करनाटक और दिल्ली का है पिशले 24 घंटे की तोरान महाराष्ट में 1500 से ज्यादा नेमामले सामने आए हैं, वही 49 मरीजों की जान गई है इसके साथ ही महाराष्ट में प्रभावितों की संक्या 29,000 के पार है, वही गुजराथ में सक्रिय मरीजों की संक्या 5,000 के पार है खबरों की माने तो सरकार 17 में के बाद एरपोर्ट खोलने की खोशना कर सकती है एरपोर्ट अथारिटी ऑफ इंडिया ने इसकी जानकारी देते वह यह बताया है कि घरेलू उडानों को फिर से शोयू किया जा सकता है अगर ऐसा होता है तो एरपोर्ट की तरफ से जरूरी काइडलाइन जारी की जाएगी जुसका पालन करना यात्रियों के लिए अनिवारे होगा भहिनागरी को डेयन सुरक्षा ब्योरो ने बीते दिन काए कि यात्रिय विमानन ने अपने साथ 3600 मिलिलिलिटर हैंड सैनिटाइजर ले जाने की अनुमती दे दी है हाला कि सरकारी प्राधिकरन के ट्वीट के बाद घरेलू उडानों की जल संचालित करने की संभावना को देखते वे ए ए आई ने अपने तैयारियों की शुरुवात कर दी है झिसके तहlere यात्रियों के कुछ निययमों को लागू किया गया है जिसके तहट फोन पर आलोगी से तु एप रखना आनिवारे прогा मास्क or हांत मेंद। और याध्य पेहना आनिवारे वीड़ी दूरी बनाकर रखनी विशेश के बाद उन्हें मुफ्त में अनाज देने की घोशना की गई है। विशेश के बाद उन्हें मुफ्त में अनाज प्रतेक परिवार को एक किलो चना मुफ्त में दिया जाएगा। और अने पदों के लिए अन्ति परिणाम और न्यूक्ती पत्र बंद के बाद नवोदे विद्याले समीती द्वारा दिया जाएगा। भरती प्रक्रिया में चैने सिक्षोकों को बंद खत्मोने के बाद न्यूक्ती पत्र मिल जाएगा। स्विक्षों को के बद खाली नहीं रहने चाहिए और मंत्राले सभी रिक्तियों को भरने के लिए हर समब मदद भी कर रहा है तो चले बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कोछ इस प्रकार है